हलो फ्रेंड्स रादे रादे आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है और फ्रेंड्स ये सुबे का ही वीडियो है तो यहां पर मैंने पानी हलका गरम करकर पी लिया है और इसके बाद रग दिये है चाय बनने के लिए तो यहां पर चाय बन जाए इसके बाद मैं करूंगी दूसरे काम और आज मैं भी आराम से काम कर रही हूं क्योंकि काना की है चुट्टी काना की क्या यहां पर सभी स्कूलों की चुट्टी है क्योंकि दो दिन से बारिस बंद नहीं हुई है तो सभी स्कूलों की चुट्टी दोग है कि नहीं कि जलते जलते हैं जय जल्दी जलते हैँइए जल्दीह yogurt करते हूं सबसे कॉछ सबस्क्राइब कर में काना की लंज बनाओंगे काना को तयार करेंगी और इसके बाद मैं अपने काम में लग जाती में तो यहां पर पूरा सौफा अस्त वेस्ट पड़ा हुआ था तो वो भी मैंने जाड़ कर अच्छे से उसको भी कुशन बगारा सही तरीके से लगा दिये हैं और इसके बाद लगा रही हूं मैं रूम का जाड़ू आप लोग वीडियो एंज्वाइ कीजिए मैं लगा ले नहीं हुँ तक रूम का जाड़ू प्रेंट्स रूम में जाड़ू लग गया था तो मैंनने का पहुँचा और लगा दूँ पहुँचा से और फ्री हो जाओंगी तो मेरा रूम का काम से फ्री हो जाओंगी फिर रह जाएगा बाहर का काम जिसे गली का और उस वाले रूम का भी अभी रह गया है उसमें जाड़ू तो लगा दी है भी पहुंचा नहीं लगा हुआ है तो मैंने का पहले दोनों रूमों का पहुंचा लगा दूँ इसके बाद करूँगी मैं गली का और चुनिया को भी मुझे खाने के लिए वह सब अगयरे रखना है वो भी आवाज लगा रही है तो इसलिए मैंने के मैं रूम से फिर हो जाओं इसके बाद जो भी बाकी काम है बाहर का मैं कर रूँगी बाद में और अभी मेने कपड़ी भी गलाई हुए हैं कुछ तो कपड़ी भी धोना है क्योंकि बारिस की वज़े से कपड़ी तो सूख नहीं रहे लेकिन रोज के जो कपड़ी निकलते हैं उनको धोना ही पड़ेगा चाहे सूखें या ना सूखें तब भी मैं रूम में डाल देती हूं फैन मनलब पंक चला देती हूं कि उसकी हवा में लेकिन उसकी हवा में भी सही तरीके से कपड़े नहीं सूक रहे हैं बारिस में सबसे ज़्यादा परेशानी होती है कपड़ों के क्योंकि दूब नहीं निकलती है और दूब निकलती है तो कपड़े अच्छे तरीके से नहीं सूपते हैं बस तो आप लोग वीडियो एंजॉय कीजिए मैं लगा ले रही हूं रूम का पहुंचा बारिस में लोग वीडियो एंजॉय का पहुंचा और यहां पर देखिए बस अब रूम का पहुंचा लगने वाला है तो अब मैं लगाओंगी गली में क्योंकि गली में भी बहुत जादा गंदा हो रहा है गोवर की वज़े से तो मैंने यहां पर देखिए फ्रेंट्स पानी पहले ही डाल दिया था मैंने का अच्छे से गल जाएगा भूई रूज का काम गोवर तो यहां पर पहले मैं ज़ाडू से गला दूँगी और अच्छे से अच्छे से जल गल जाए गोवर तो फिर मैं बाई पर से पानी भी निकाल दूगी और यहां पर देखिए चुनिया बंदी हुई है चुनिया भी है और संतुसी भी है दोनों खड़ी हुई थी अंदर ही इनको मैंने इस साइट कर दिया है और इसके बाद मैं इस साइट भी साप कर दूँगी क्योंकि यहां पर भी गोवर बहुत जाद अलगा हुआ है और इसके बाद अब मैं बाइपर से पाने निकाल दूँगी फिर बाद में लगा दूँगी पौँचा और वैसे बाइपर से अच्छी से पाने निकल जाता है तो पौँचे की भी कोई जरूवत नहीं पड़ती है लेकिन कहीं कहीं पर रह जाता है तो फिर मैं थोड़ा सा पौचे से भी कर देती हूँ और वैसे भी बारिस में पूरे में हाँ वागीला तो हुई जाता है बारिस बंद हो नहीं रही है सबसे बड़ी बात है कि पूरे दो दिन हो गए हैं और रात में भी बारिस बहुत तेज हुई और दिन में भी कल इतनी तेज बारिस हुई बहुत ही तेज बारिस हो रही है और अभी भी बारिस चली रही है बहुत ही तेज मनलब तेज हो जाती है फिर स्लो हो जाती है लेकिन बंद नहीं हो रही है तो बस यहां पर गली का मैंने बाइप कर दिया है अब यहां का बाइपर रह गया तो यहां पर रोक कर दूँगी क्योंकि चुनिया यहीं पर बनती है नेना और संतुसी भी यहीं पर बैठती है जादा गीला रहेगा तो उनकी वितवित खराब हो जाएगी जरा में तीनों को सर्दी हो जाती है बहुत जल्दी ये कर लूँ फिर जाओंगी मैं नहाने के लिए हलो प्रेंट्स रादे रादे आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है और प्रेंट्स का समय अब नहां कर आ गई हूं और देखिए बारिस नुट रही है बहुत जादा अब बहुत पेज बारिस हो रही है दूंदी कर दोंदी से बारिस नुट अब थोड़ी इसलो हो गई है लेकिन कल से इतनी तेज हो रही है और अभी आपने सुने होगे बतल इतनी तड़क रहे थे और मेरा सभी काम हो गया है तो बस अब मैं जाओंगी खाना बनाने के लिए आप लोगों से थोड़ी देर बाद मिलूंगी और फ्रेंट आज मैंने ये वाली साड़ी पहनी हुई है और मैं खड़ी हुई जैट पर देखें थी कि बारिस हो रही है या तो बहुत बन लेकिन अविस्तद नहीं बन रही है तो नहीं से अब यहाई पर करूंगी एंड यह देखिए भी भी बस्तल यावाज आप बन रहे होगे और बार इस तेज होती जा रही है तो चलिए फ्रेंट्स अम मैं जा रहे हूं खाना बनाने के लिए तो आप लोगों से मैं सल भी हूंगी नई वीडियो के साथ बाई रादे रादे